हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हुए फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल dear Learnz में। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल वीडियो होने वाली है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे sona kab sasta hoga, 2021 में कौन से महीने में सोना होगा सस्ता, सोना खरीदने का सही समय क्या होता है और सोना बेचने का सही समय क्या होता है, कब सोना खरीदने और बेचने पे हमें मुनाफा होगा, सोने के गहने बनवाते समय हमें एक्स्ट्रा पैसे कितने देने होते हैं, मेकिंग चार्ज कितना देना होता है, क्या दोबारा सोना बत्तीस हजार रुपये तोला आ सकता है या नहीं आ सकता, 18, 22 और 24 कैरेट के हिसाब से सोने में क्या अंतर होता है, sone me nivesh कब करना चाहिए, सोना खरीदने से पहले ध्यान किन किन बातों का रखना चाहिए हमें और कौन से राज्य में सोना सस्ता होता है। तो sonesejuri तमाम बातें, इस तरह की सारी बातें जानेंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग अपना कीमती समय निकालकर वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि हमारी नई और अच्छी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके आपको सबसे पहले। और दोस्तों आज का सोने और चांदी का भाव क्या है वो भी जानेंगे इस वीडियो में, और साथ ही जानेंगे दोस्तों 2021 के कौन से महीने में सोना होगा सबसे ज़्यादा सस्ता। दोस्तों पहले पिछले साल की रिपोर्ट पर एक बार नज़र मारते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता होगा अगस्त 2020 में रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया था सोना। दोस्तों आपको बता दें कि 2020 में सोने और चांदी ने निवेशकों को ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। इस साल गोल्ड ने निवेशकों को 27% और सिल्वर ने करीब 50% रिटर्न दिया है। अगस्त 2020 में सोने की कीमत अब तक के अपने उच्चतम स्तर छप्पन हजार दो सौ रुपये प्रति 10 ग्राम तक पहुंच गया था और वहीं चांदी भी करीब अस्सी हजार रुपये प्रति किलोग्राम तक पहुंच गई थी। और अभी चांदी की कीमत है, आज एक किलो चांदी की कीमत है सड़सठ हजार आठ सौ रुपये और 24 कैरेट के हिसाब से 10 ग्राम सोने की कीमत बावन हजार एक सौ चालीस रुपये है। दोस्तों दोस्तों आप में से कई लोग हमसे ये सवाल पूछ रहे थे, सर 18, 22 और 24 कैरेट के हिसाब से सोने में से हमें कौन सा सोना लेना चाहिए और इनमें क्या अंतर होता है। दोस्तों 18 कैरेट का सोना जो होता है वो 75% तक शुद्ध होता है और 22 कैरेट का सोना इक्यानवे पॉइंट सात परसेंट तक शुद्ध होता है। 24 कैरेट का सोना 99.9% से लेके 100% तक शुद्ध होता है। इनमें शुद्धता का फर्क होता है दोस्तों। शुद्धता के हिसाब से आपके पास जितना बजट है, आपके पास जितना पैसा है, उसके हिसाब से आप सोना खरीद सकते हो। और दोस्तों आपका अगला Topic है सोना खरीदने से पहले हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो उसके लिए हम आपको सलाह देंगे कि सोना खरीदने से पहले आपको कई दिनों तक उस पर रिसर्च करनी है और हमेशा उसके बारे में अपडेट रहना है कि आज का ताज़ा सोने का भाव क्या चल रहा है। और जब सस्ता होगा सोना तभी आपको सोना खरीद लेना चाहिए और sonesejuri कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पर शादी के सीज़न में किसी भारी त्योहार पर, होली, दिवाली, ईद, इन सब पर सोने की कीमत कई बार बढ़ जाती है और आपको सोना महंगा पड़ जाता है। तो दोस्तों कोशिश करें कि सोना जब सस्ता हो तभी खरीद लेना चाहिए और एडवांस में अपनी तैयारी पूरी रखनी चाहिए, वरना आपको सोना महंगा पड़ सकता है और आपको उससे नुकसान भी हो सकता है। तो अगला सवाल है दोस्तों आप लोगों का, सोने के गहने बनवाते समय हमें मेकिंग चार्ज कितना देना पड़ता है। दोस्तों मेकिंग चार्ज निर्धारित नहीं होता है, वो एक फिक्स रेट नहीं होता है।
सुनार अपने हिसाब से अपना मुंह बोला कई बार मेकिंग चार्ज मांग लेते हैं, तो आप उनसे मोल भाव करवा सकते हो मेकिंग चार्ज में सोने के गहने बनवाते वक्त। तो चलिए जान लेते हैं दोस्तों आप लोगों का अगला टॉपिक, कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए वैक्सीन के मोर्चे पर सकारात्मक खबरों और वैक्सीन के बाजार में आ जाने से सोने की कीमतों में आ रही है गिरावट। दोस्तों विशेषज्ञों का कहना है, सिर्फ एक ये अनुमान है कि ग्लोबल इकोनॉमी के सुधार और अमेरिका चीन के बीच तनाव कम होने के कारण निवेशक सोने को छोड़कर शेयर बाजार का रुख कर रहे हैं। यही वजह है कि दोस्तों निकट भविष्य में सोने की कीमतों में भारी उछाल की संभावना नहीं है। हालांकि लंबी अवधि के लिए sone me nivesh निवेशकों के लिए अभी भी अच्छा विकल्प माना जा रहा है। तो चलिए जानते हैं दोस्तों 2021 में सोना सस्ता होगा या महंगा। दोस्तों सोने को लेकर भविष्यवाणी तो की नहीं जा सकती, लेकिन हाँ एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि 2021 में सोने का भाव क्या रहेगा। जैसा कि आप लोगों को पता है, सोने के भाव में काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव चल रहा है, कभी सस्ता हो जा रहा है तो कभी महंगा। दोस्तों एक अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि अगर सोना सस्ता भी होता है तो पैंतालीस हज़ार रुपये से नीचे नहीं जाएगा। अगर अगले दो तीन महीने में सोना महंगा होता है तो पैंसठ हज़ार रुपये से लेकर सड़सठ हज़ार रुपये तक जा सकता है। दोस्तों सोना कठिनाई के समय काम आने वाली संपत्ति है, ये एक बार फिर साबित हो चुका है। कोरोना के समय में लोगों ने सोने में जमकर निवेश किया और उन्हें अच्छा रिटर्न भी मिला है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप हमसे कमेंट में पूछ लीजिएगा, हम उसका उत्तर जरूर देंगे। Bye bye, take care.